दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, पटना में मेट्रो चलाने की तैयारी जोरों पर, इन पदों पर निकली वैकेंसी। जी हां, पटना मेट्रो के संचालन प्रक्रिया को जमीन पर उतारने के लिए अभी से प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। Patna metro rail corporation PMRCA ने एजेंसी के माध्यम से मैन पावर बहाली क्रिया शुरू की है। पीएमआरसीएल की ओर से ऐसी एजेंसी को हायर करने के लिए निविदा जारी की गई है जो पटना मेट्रो के लिए मैन पावर की आपूर्ति करेगी। आपको बता दें कि कुल 22 पदों पर एजेंसी के माध्यम से लोग रखे जाएंगे। इनमें ड्राफ्टमैन से लेकर आईटी एग्जीक्यूटिव स्तर के कर्मचारी होंगे। साथ ही एमआरसीएल ने इनके लिए वेतन भी निर्धारित कर दिया है। ड्राफ्टमैन में पद की संख्या एक है जिसमें महीने का बीस हजार मिलेगा। आईटी एग्जीक्यूटिव में पद की संख्या दो है जिसमें तीस हजार महीने का मिलेगा। स्टेनोग्राफर में पद की संख्या पाँच है जिसमें महीने का पच्चीस हजार। डाटा एंट्री ऑपरेटर में पदों की संख्या चार है जिसमें अठारह हजार और सपोर्टिंग स्टाफ में पद की संख्या दस है जिसमें महीने का वेतन दस हजार रुपये मिलेगा। बड़ी खबर, कोरोना काल के डिफॉल्टर वाहनों के टैक्स पर जुर्माना माफ, सड़क दुर्घटना में एक व्यक्ति की मृत्यु पर भी मुआवजा, जाने नीतीश कैबिनेट के अन्य फैसले। जी हाँ, कोरोना संक्रमण के कारण लॉकडाउन एवं प्रतिबंधों के आलोक में टैक्स डिफॉल्टर वाहनों को राज्य सरकार ने बड़ी राहत दी है। अगले छह महीने तक अगर टैक्स डिफॉल्टर वाहन मालिक एक मुश्त टैक्स जमा करते हैं तो उन्हें कोई अर्थदंड और ब्याज नहीं देना होगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में इसकी मंजूरी दी गई है। कैबिनेट में कुल 19 प्रस्तावों को स्वीकृति दी गई है, जिसमें मुख्य रूप से चार प्रस्ताव है। इसके अलावा आपको बता दें कि सड़क दुर्घटना में अब एक व्यक्ति की भी मृत्यु होती है अथवा स्थायी अपंगता होती है तो उनके परिजनों को मुआवजा राज्य सरकार देगी। कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दे दी है। मृत्यु पर पाँच लाख तथा स्थायी अपंगता पर ढाई लाख मिलेंगे। 15 सितंबर 2021 के बाद सड़क दुर्घटना पर यह नियम लागू होगा। साथ ही 15 वर्षों से अधिक पुराने वाहनों को कोई मालिक नष्ट कराना चाहते हैं तो उन्हें अर्थदंड में राहत देने के प्रावधान को अगले एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। वहीं पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के प्रस्ताव को कैबिनेट में मंजूरी दी है, जिसके तहत वित्तीय वर्ष 2020-21 से अन्य पिछड़ा वर्ग प्रवेश किशोर छात्रवृत्ति योजना में ढाई लाख तक की आय वाले परिवार वालों को भी शामिल किया जाएगा। अब तक डेढ़ तक की आय वाले परिवार को इस योजना का लाभ मिलता था।
बड़ी खबर, बिहार में बाढ़ प्रभावित परिवारों को मिलेगा नीतीश सरकार से मुआवजा, फसल क्षति का भी होगा आकलन, तैयार हो रही है सूची। जी हां, पटना जिला में बाढ़ से प्रभावित अंचलों में फसल क्षति का सर्वेक्षण एवं आकलन किया जाएगा। साथ ही बाढ़ प्रभावित परिवारों की सूची भी तैयार की जाएगी। जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने पीड़ित परिवार को हर संभव मदद करने का भरोसा दिया है। उन्होंने जिला कृषि पदाधिकारी को फसल क्षति का सर्वेक्षण एवं आकलन कर सूची तैयार करने का निर्देश दिया है। आपको बताते चले कि सूची तैयार होने के बाद प्रति परिवार छह हजार रुपये की राशि दी जाएगी। बिहार में आज से अनलॉक पाँच लागू, रोज खुलेगी दुकानें, स्कूल, मॉल व सिनेमा हॉल खुलेंगे, बंद रहेंगे मंदिर मस्जिद। जी हाँ, कोरोना संक्रमण में कमी आने के बाद राज्य में सात अगस्त यानी आज से अनलॉक पाँच प्रभावी हो जाएगा। इसके तहत सूबे में साप्ताहिक बंदी को छोड़कर सभी तरह की दुकानें और प्रतिष्ठान अब रोज खुलेंगे। साथ ही महीनों से बंद पड़े स्कूल और कोचिंग संस्थान के साथ ही शॉपिंग मॉल और सिनेमा हॉल भी खुलेंगे। फिलहाल नौवीं व दसवीं तक के स्कूलों को खोलने का निर्णय लिया गया है। बाद में सातवीं तक की कक्षाएं भी शुरू कर दी जाएगी। सार्वजनिक वाहनों में यात्रियों को पूरी क्षमता के साथ बैठाया जा सकता है। राज्य सरकार के आदेश के तहत अनलॉक पाँच की गाइडलाइन 25 अगस्त तक प्रभावी रहेगी। वहीं अगली बड़ी खबर, बिहार में आज से खुलेंगे स्कूल, स्टूडेंट और टीचर्स के लिए गाइडलाइन जारी। जी हां, बिहार सरकार ने कोरोना के मामले को तेजी से गिरावट को देखते हुए अनलॉक फाइव के गाइडलाइन का ऐलान करते हुए सभी स्कूल को खोलने का आदेश दिया है। नीतीश सरकार ने अलग अलग चरणों में स्कूल को खोलने का आदेश दिया है। सरकार की ओर से जारी अनलॉक फाइव की गाइडलाइन के मुताबिक सात अगस्त से नौवीं और दसवीं के स्कूल खोले जाएंगे। इसके साथ ही सरकार ने स्कूल में कोरोना गाइडलाइन का सख्ती से पालन करने का भी निर्देश दिया है। बिहार के सरकारी और निजी स्कूलों में नौवीं और दसवीं की कक्षाएं सात अगस्त यानी आज से शुरू हो जाएगी। सोलह अगस्त से पहले से आठवीं तक के स्कूल भी खोलने वाले हैं। सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार शनिवार से कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए नौवीं और दसवीं की कक्षाओं का संचालन शुरू हो जाएगा। नई गाइडलाइन के अनुसार स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थानों में वही शिक्षक पढ़ा सकेंगे जिन्होंने कोरोना का टीका ले लिया है। सभी संस्थान के प्रधान यह सुनिश्चित करेंगे कि जो शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मचारी टीका ले चुके हैं उन्हें ही संस्थान में कार्य करने की अनुमति हो। वहीं मिड डे मील योजना का संचालन अभी बंद रहेगा। स्कूलों में अभी 50-50 फीसदी छात्रों को रोटेशन के आधार पर एक दिन के अंतराल में बुलाया जाएगा। शिक्षा विभाग का निर्देश है कि छात्र छात्राओं को ही छः फीट की दूरी पर बैठाया जाए और मास्क निश्चित तौर से प्रयोग किया जाए। सरकार ने एकेडमिक कैलेंडर को सभी कक्षाओं से संबंधित परीक्षा के लिए योजनाबद्ध करने का भी निर्देश दिया है। साथ ही विभाग ने कहा है कि ऑनलाइन माध्यम से शिक्षण व्यवस्था को प्राथमिकता दी जाएगी। स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थान परिसर की कक्षा, फर्नीचर, उपकरण, भंडार कक्ष, पानी टंकी, किचन, प्रयोगशाला, लाइब्रेरी आदि की सफाई संस्थानों को खोलने के पहले की जाएगी।
बड़ी खबर, पटना समेत बिहार के 25 जिलों में बारिश के आसार, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। जी हां, बिहार में मौसम विभाग ने एक बार फिर भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के अनुसार मानसून की ट्रप रेखा के कारण ऐसा सिस्टम बन रहा है जिससे अगले 24 घंटे बिहार के 25 जिलों में आसमान बादल छाए रहेंगे। बिहार के दक्षिण पूर्व के जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। मौसम विज्ञान केंद्र का पूर्वानुमान है कि पटना सहित अन्य 25 जिलों में एक दो जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है, जबकि दक्षिण पूर्व यानी भागलपुर, बांका और मुंगेर सहित कई जिलों में भारी बारिश का सिस्टम बना हुआ है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी से होते हुए कम दबाव का क्षेत्र झारखंड, बिहार होते हुए पूर्वी उत्तर प्रदेश की तरफ प्रभावित हो रहा है। वहीं दूसरी तरफ बिहार के दक्षिण पूर्व स्थित भागलपुर, मुंगेर, बांका, जमुई, खगड़िया में 48 घंटे तक बारिश होने का पूर्वानुमान है। इस दौरान पटना, गया, बेगूसराय, बक्सर, किशनगंज, अररिया, पूर्णिया, कटिहार सहित 25 जिलों में आसमान पर बादल छाए रहेंगे। बड़ी खबर, कमला बलान, बूढ़ी गंडक, अधवारा सहित डेढ़ दर्जन छोटी नदियां उफनाई, उत्तर बिहार में बाढ़ का खतरा बढ़ा। बिहार में लगातार बारिश से कमला बलान, बूढ़ी गंडक सहित करीब डेढ़ दर्जन छोटी नदियां लाल निशान के पार बह रही है। साथ ही जलाशय भी लबालब भर चुके हैं। दूसरी तरफ गंगा, कोसी, गंडक, बूढ़ी गंडक, कमला और बागमती नदियों में भी कई जगह खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। इससे एक तरफ बाढ़ का खतरा बढ़ गया है तो दूसरी तरफ छोटी नदियां और जलाशयों से भरपूर पानी आने का तुरंत फायदा धान और मक्के की खेती को मिल रहा है। साथ ही ग्राउंड वाटर लेवल में भी बढ़ोतरी की संभावना है। सूत्रों के अनुसार बिहार में करीब 50 प्रमुख छोटी नदियां हैं। अब तक की बारिश से इनमें से कुछ नदियां खतरे के निशान को पार कर चुकी है। इनमें से समस्तीपुर जिले के विद्यापति नगर प्रखंड और वैशाली जिले के गरोल प्रखंड में वाया नदी, समस्तीपुर जिले की शिवाजी नगर प्रखंड में करेल बागमती, दरभंगा में अधवारा नदी खतरे के निशान से लगातार ऊपर बह रही है। बड़ी खबर, राज्य में घटिया अनाज देने वालों की खैर नहीं, दुकानदार के साथ नपेंगे अधिकारी, नीतीश सरकार ने दिया निर्देश। जी हां, बिहार की नीतीश सरकार ने राज्य की जनता को घटिया अनाज देने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का आदेश जारी किया है। खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण मंत्री लेसी सिंह ने पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि राशन कार्डधारियों को घटिया अनाज देने की शिकायत मिलने पर तत्काल कार्रवाई करें। सूचना मिलने के 24 घंटे के अंदर अनाज बदलकर गुणवत्तापूर्ण अनाज डीलर को मुहैया कराए। किसी भी सूरत में घटिया अनाज नहीं बांटा जाना चाहिए। अगर कहीं ऐसा हुआ तो जन वितरण दुकानदारों के साथ साथ प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी पर तत्काल कठोर कार्रवाई की जाएगी। साथ ही अन्य दोषी कर्मियों पर कठोर कार्रवाई होगी।
अगली बड़ी खबर, राज्य सरकार अपने खर्च पर कराएगी जातीय जनगणना, नीतीश को केवल पीएम मोदी के इनकार का है इंतजार। जी हां, जातीय जनगणना के मसले पर केंद्र सरकार के खिलाफ खड़े मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ा फैसला कर रखा है। केंद्र सरकार अगर जातीय जनगणना कराने को तैयार हो जाती है तो ठीक है, वरना नीतीश बिहार में राज्य सरकार के खर्च पर जातीय जनगणना कराएंगे। नीतीश कुमार ने गुरुवार को कह दिया था कि उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर जातीय जनगणना के मसले पर अपनी बात रख दी है। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात का वक्त मिलने के बाद ही आगे की बात बढ़ेगी। हालांकि जेडीयू के अंदर नीतीश कुमार का स्टैंड बिल्कुल साफ है। नीतीश कुमार अपने पार्टी के नेताओं को यह कह चुके हैं कि अगर केंद्र सरकार जातीय जनगणना के लिए तैयार नहीं होती है तब भी राज्य सरकार इसे कराएगी। बड़ी खबर, मोदी सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार से राजीव गांधी का नाम हटाया, अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार होगा। जी हां, ओलंपिक में इकतालीस साल बाद जीत हासिल करने वाली भारतीय हॉकी टीम के प्रदर्शन से उत्साहित प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ा फैसला किया है। मोदी सरकार ने अब खेल रत्न पुरस्कार से पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी का नाम अलग कर दिया है। भारत में खेल रत्न पुरस्कार को अब मेजर ध्यानचंद के नाम से जाना जाएगा। सरकार ने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार करने का फैसला किया है। बड़ी खबर, आरएलएसपी के एक दर्जन से अधिक नेताओं ने थामा आरजेडी का दामन, जगदानंद सिंह ने दिलाई पार्टी की सदस्यता। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को मजबूत करने के लिए उपेंद्र कुशवाहा भले ही बिहार के हर जिले का दौरा कर रहे हो और जेडीयू को मजबूत करने में लगे हो, लेकिन आरएलएसपी के कई नेता उपेंद्र कुशवाहा का साथ धीरे धीरे छोड़ रहे हैं। जेडीयू में विलय हो चुके रालोसपा के एक दर्जन से अधिक नेताओं ने शुक्रवार को आरजेडी का दामन थाम लिया। आरएलएसपी के एक दर्जन से अधिक नेताओं को राजद की सदस्यता दिलवाने के बाद प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने उपेंद्र कुशवाहा पर हमला किया। उन्होंने कहा कि उपेंद्र कुशवाहा ने जिस शिक्षा में सुधार को लेकर नीतीश कुमार के खिलाफ मोर्चा खोला था, आज वह अपनी नीति और सिद्धांतों से समझौता करके कुर्सी से चिपक गए हैं। बड़ी खबर, सरकारी स्कूलों में ग्यारहवीं क्लास में एडमिशन की प्रक्रिया शुरू, दो चरणों में होगी प्रक्रिया। जी हाँ, दिल्ली शिक्षा निदेशालय के अंतर्गत आने वाले सरकारी स्कूलों में ग्यारहवीं क्लास में एडमिशन के लिए पंजीकरण की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें कि आवेदन की प्रक्रिया पूरी तरह से ऑनलाइन है। आवेदन की प्रक्रिया को दो चरणों में बांटा गया है। इच्छुक छात्र शिक्षा निदेशालय की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर एडमिशन के लिए आवेदन कर सकते हैं। शिक्षा निदेशालय द्वारा ग्यारहवीं क्लास में एडमिशन की प्रक्रिया को दो चरण में बांटा गया है। वहीं जारी किए गए सर्कुलर के मुताबिक रजिस्ट्रेशन की पूरी तरह से ऑनलाइन रहेगी। पहले चरण के तहत रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 6 से 16 अगस्त शाम पाँच बजे तक चलेगी। वहीं दूसरे चरण के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 1 से 13 सितंबर शाम पाँच बजे तक है। वहीं पहले चरण के तहत चयनित छात्रों की सूची अलॉटेड स्कूल में 25 अगस्त नोटिस बोर्ड में लगाई जाएगी, जबकि दूसरे चरण के तहत चयनित छात्रों की सूची 22 सितंबर को प्रदर्शित की जाएगी। अगली बड़ी खबर, आज से चलेगी Pataliputra Barauni MEMU passenger special train, यात्रियों को राहत। जी हाँ, यात्रियों की सुविधा के लिए 7 अगस्त यानी आज से पाटलिपुत्र बरौनी व Pataliputra Patna MEMU passenger special train चलेगी। पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क पदाधिकारी राजेश कुमार ने बताया कि यात्रियों को कोविड नाइन्टीन के गाइडलाइन का पालन करना अनिवार्य होगा। बड़ी खबर, बिहार में अब एक क्लिक में ऑनलाइन मिलेगा जन्म और मृत्यु का आंकड़ा, पार्षद मुखिया देंगे अपडेट की जानकारी। जी हाँ, राज्य के सभी शहरी और ग्रामीण इलाकों में प्रतिदिन जन्म और मृत्यु का आंकड़ा बस एक क्लिक पर ऑनलाइन उपलब्ध होगा। राज्य सरकार इसके लिए ऑनलाइन पोर्टल का निर्माण करा रही है। देश में बिहार पहला राज्य बनेगा जो नियमित अपडेट के साथ जन्म और मृत्यु के अपडेट आंकड़े सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध कराएगा। आईटी विभाग इसके लिए एक पोर्टल का निर्माण कर रहा है। ऐसे में अब जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए सरकारी कार्यालय का चक्कर लगाने से भी निजात मिल जाएगी। आपको बता दें कि राज्य सरकार का पोर्टल तैयार होने के बाद उस पर जन्म और मृत्यु के आंकड़े नियमित रूप से अपडेट किए जाएंगे। इसकी जवाबदेही शहरी और ग्रामीण निकायों के जनप्रतिनिधियों पर होगी। वार्ड पार्षद और मुखिया अपने क्षेत्र में होने वाले जन्म और मृत्यु के आंकड़ों की रिपोर्ट भेजेंगे। और अंत की बड़ी खबर, अब ट्रेन से कम वक्त में पटना से पहुंचेंगे दिल्ली, बक्सर में बिछेगा हाईवे का जाल, अश्विनी चौबे ने जताई खुशी। जी हाँ, बिहार की राजधानी पटना और देश की राजधानी दिल्ली के बीच सड़क का फासला अब काफी कम होने वाला है। बक्सर से यूपी के गाजीपुर जिले में हैदरिया तक बनने वाले नए हाईवे से होकर लोग ट्रेन से भी पहले रोड के जरिए दिल्ली पहुंच जाएंगे। बक्सर से दो नए हाईवे को मंजूरी मिली है, जबकि एक नए हाईवे का प्रस्ताव राज्य सरकार ने केंद्र को भेज दिया है। इन सड़कों पर बन जाने पर बिहार के भोजपुर, रोहतास जिले के बड़े हिस्से, पटना, जहानाबाद, अरवल, बिहार शरीफ समेत कई जिलों के लोगों को काफ़ी फायदा होगा। बक्सर के सांसद और केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण, पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने बताया कि केवल 17 किलोमीटर लंबी बक्सर हैदरिया सड़क को फोर लेन बना दिए जाने से पटना से दिल्ली की दूरी महज 10 से 12 घंटे में ही तय हो जाएगी। आज के लिए आपका सवाल बताए कि राज्य के बेरोजगार युवक के रोजगार के लिए नीतीश सरकार को क्या कदम उठानी चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।